नमस्कार मैं पूझा प्रिया लाइब स्रीज के स्ट्रो चानल में आपका स्वागत है हम सभी इस बात से वाकिफ हैं कि ने साल को आने में अब कुछ ही समय बचा है ऐसे में सभी पुरानी बातों को भूल कर ने साल में बढ़ने के लिए सभी अग्रसर है यानि की आगे है वही कई लोग इस साल अपने मुटापे से परिशान रहे होंगे और उन्हें पतला होना होगा जिसके लिए उन्होंने खूब जतन किये होंगे लेकिन वह काम्याब नहीं होंगे जीहां मनुश्य के सरीर की सुन्दरता अवश्यक है और वह उसके मुटापे के कारण कम हो जाती है वही उसको फुर्ती के लिए शरीर गठा हुआ इबं समानने चाहिए जो बहुत कम हो पाता है ऐसे में कई लोगों को मुटापा घेर लेता है जो दुखदाई रहता है एबं मनुश्य बत्ता दिखने लगता है और उसकी सुन्दरता चली जाती है वहीं ज्यादा मोटापा कई बीमारी भी उत्पन करता है और मोटापे को कम करने में इंसान और मोटा होता चला जाता है अब अगर आप भी इन्ही सभी समस्याओं से घिरे हैं तो आईए आज हम आपको मोटापा कम करने का एक असरडार तोट का बताने जा रहे हैं आप अकثर मुटापा कम करने के लिए तमाम तरह की चीजों को अपनाते होंगे आप एक और टिप्स अपनाएए अगर इतना कुछ करने के बाद भी आपका मुटापा नहीं कम रहा तो आप कुछ ऐसे तोटके अपनाएए जिससे आपका मुटापा कम हो जाएगा आज हम उन्हीं टोटकोई के बारे में बात करने वाले हैं मुजाबा कम करने के लिए सरलतम टोटके की अगर बात करें अगर आप मोटापे से परिशान हैं तो रविवार के दिन अनामी का उंगली में काला धागा बांध ले इबं उसको रांगे की अंगूठी से ढख ले अर्थात पहन ले इससे आपको आश्चर्य होगा लेकिन आप गौर करिएगा आपका मोटापा दीरे दीरे कम हो जाएगा और उससे आप फिट भी लगने लगेंगे आप exercise करते हैं, diet follow करते हैं और इन तमाम चीजों को follow करने के बाद भी आपका मोटापा नहीं कम हो रहा तो आप ये टोटके को एक बार जरूर अपना है क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि exercise और doctor के सलाह के साथ साथ कुछ छोटी बड़ी टोटके भी आपके काम की होती है और उन्ही टोटके में से एक ये टोटका है जो आपके बड़े काम का है आप exercise करें, doctor की सलाह पे diet भी follow करें वो हर चीज करें लेकिन उसके साथ साथ आप ये टोटका जरूर अपना है आपको फिर से एक बार हम इस टोटके के बारे में बता देते हैं रवी बार के दिन अनामी का उंगली में काला धागा बांध ले और उसको रांगे की अंगुठी से ढख ले यानि की पहन ले इससे आपका मोटापा कम जाएगा ऐसी ही तमाम अनित जानकारियों के लिए हमारी चानल को सब्सक्राइब करें फिस्बुक पीच को लाइक करें धन्यवाद